दोस्तों, अब जब महाराष्ट्र में वोटिंग के दिन लगातार करीब आ रहे हैं, चुनाव आयोग ने आखिरकार एक बड़ा एक्शन लिया है। इस बड़े एक्शन पर बात होनी इसीलिए जरूरी है क्योंकि congress सहित विपक्षी दलों ने इस बड़े एक्शन को लेकर चुनाव आयोग से शिकायत भी की थी। उस वक्त जब एक्शन नहीं लिया गया तो ये congress पार्टी ने आरोप लगाए कि आखिर उनकी शिकायत को सीरियसली चुनाव आयोग क्यों नहीं लेता। लेकिन अब लगता है कि ये शिकायत सीरियसली चुनाव आयोग को लेनी पड़ी। महाराष्ट्र की डीजीपी रश्मि शुक्ला को चुनाव आयोग ने तत्काल प्रभाव से उनके पद से फिलहाल के लिए हटा दिया है। यहाँ पर इस बात को मैं रेखांकित कर दूं दोस्तों कि ये खबर मैंने भी आपको दिखाई थी। दोस्तों, महाराष्ट्र में चुनाव आयोग से congress पार्टी ने शिकायत की थी कि रश्मि शुक्ला, जिनका रिटायरमेंट का वक्त पूरा हो गया है, उनको रिटायर नहीं कर रही राज्य की सरकार, उनको एक्सटेंशन दे दिया गया, जबकि ये जो नियम है वो नियमों के खिलाफ है, इससे गलत उदाहरण पेश किया जाएगा। ये सब इसीलिए आरोप लगाए थे congress पार्टी ने क्योंकि congress पार्टी का यह आरोप था कि रश्मि शुक्ला के जरिए, डीजीपी रश्मि शुक्ला के जरिए प्रशासन पर गलत तरीके से काम करवाने का आरोप लगाया था congress पार्टी ने राज्य की सरकार पर कि राज्य की सरकार डीजीपी रश्मि शुक्ला के जरिए, क्योंकि डीजीपी रश्मि शुक्ला इस सरकार को सूट करती है और उनके जरिए ये प्रशासन पर गलत तरीके से दबाव बनाना चाहते हैं। और अब इस पूरे के पूरे मसले पर चुनाव आयोग ने एक्शन ले लिया है। चुनाव आयोग ने डीजीपी पद से उन्हें ट्रांसफर कर दिया रश्मि शुक्ला को। यही नहीं दोस्तों, चुनाव आयोग ने मुख्य सचिव को निर्देश दिए हैं कि वो कैडर में अगले सबसे सीनियर आईपीएस अधिकारी को उनका प्रभार फिलहाल के लिए सौंप दें। मुख्य सचिव को महाराष्ट्र डीजीपी के रूप में नियुक्त किए गए कल यानी कि 5 नवंबर दोपहर 1 बजे के लिए 3 आईपीएस अधिकारियों का पैनल भेजने के निर्देश भी दिए गए हैं। दोस्तों, इससे पहले खबर बताती है कि rajiv kumar, जो कि मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, उन्होंने अधिकारियों को निष्पक्ष और उचित व्यवहार करने की चेतावनी दी थी और कहा था कि वो अपने आचरण पर गौर फरमाएं। लेकिन ऐसा लगता है कि रश्मि शुक्ला को लेकर हो सकता है कि चुनाव आयोग को कोई शिकायत मिली, और शिकायत तो खैर औपचारिक तौर पर congress पार्टी ने की ही थी, विपक्षी दलों ने की ही थी, लेकिन अब आखिरकार चुनाव आयोग को उस शिकायत का संज्ञान लेना पड़ा। आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं दोस्तों? ये सारा फैसला तब हुआ है जब अभी हाल के दिनों में congress और चुनाव आयोग के बीच में काफी टकराव देखने को मिला है। congress पार्टी ने बाकायदा चुनाव आयोग के हरियाणा की जो उसकी शिकायतें थी उसका माकूल जवाब न मिलने पर यह तक कह दिया है कि वो कानूनी एक्शन लेने पर भी विचार कर रही हैं। आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और जितना हो सके चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और thanks और ज्वाइन के ऑप्शन से अगर आप चाहें तो कुछ आर्थिक मदद भी चैनल की जरूर करें।